हरे कृष्णा प्रभु जी, क्या स्त्रियों का कथा वाचन पर अधिकार है कि आजकल बहुत सारी माताएँ भागवत कथा पर प्रवचन दे रही हैं, क्या उन सब प्रवचनों को सुनना चाहिए? और कई माताएँ कई संस्थाओं में दीक्षा तक दे रही हैं, यह कितना सही है, शास्त्र सम्मत है या नहीं? कृपया उत्तर करें। बिल्कुल ये शास्त्र सम्मत नहीं है, ये शास्त्र असम्मत है, चाहे किसी संस्था से हो या संस्था से बाहर हो, हमें उनसे मतलब नहीं है। परंतु शास्त्र स्त्री जो माता हैं, माताएँ भागवत व्यासपीठ पर आसीन होने के बिल्कुल शास्त्र सम्मत नहीं है, उनके लिए व्यासपीठ पर आसीन होना बहुत ज़्यादा अधर्म सम्मत है। और इसके लिए शतपथ ब्राह्मण नामक ग्रंथ में और भविष्य पुराण में भी बोला गया है। क्या बोला गया है? स्त्रियों के मुख से कभी भी कथा श्रवण नहीं करनी चाहिए। स्त्रियों को पहली बात तो कथा करनी नहीं चाहिए। यदि कोई स्त्री मुख से कथा श्रवण करेगा तो उसको इतना भयंकर पाप बोला है शास्त्र में, स्त्रियों को दीक्षा भी नहीं देनी चाहिए। उसके लिए शास्त्र में बोला गया, मंत्र मंडल दीक्षायाम शक्ति संवसनेषु च स्त्री मुखात् धर्म मीमांसा यह शृणोति दुरात्मना किम तेन कृतम वै पापम ब्रह्मा गुरुतल्पगा। कह रहे हैं जो व्यक्ति स्त्री से मंत्र लेगा, स्त्री से दीक्षा, मंत्रमंडल दीक्षाएं, ये मंत्रमंडल ये सब दीक्षाएं देना स्त्रियों के लिए बिल्कुल उचित नहीं है, पहली बात मना कर दी। मंत्र मंडल दीक्षा शक्ति संवसने सुचा, और दूसरा बोला स्त्री मुखा धर्म मीमांसा, स्त्री के मुख से यदि धर्म की, ये जो बड़े बड़े आजकल चल रहे हैं मीमांसा हैं, हाँ, वेद वेद पाठ कर रही हैं स्त्रियाँ, भागवत पर प्रवचन दे रही हैं, वो भी व्यास पीठस्थ होकर के, ये बहुत बड़ा महा भयानक अपराध है माताओं के लिए। और जो पुरुष या जो भी व्यक्ति, चाहे वो स्त्री हो या माता हो, कई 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 बार माताएं सोचेंगी अरे हम तो माताएं हैं, माताएं माता से तो सुन सकती हैं, अरे वो कहने योग्य ही नहीं है। व्यासपीठ पर आसीन होकर के वो बोलने योग्य नहीं है, व्यास व्यासपीठ पर आसीन होने योग्य नहीं है। और तुम फिर यहाँ चाहे माता हो या पुरुष हो, नीचे बैठे सुनने वाला श्रोता, हाँ, स्त्री मुखा धर्म मीमांसा यह शृणोति दुरात्मना, जो भी व्यक्ति है वो क्या है, वो दुरात्मना है। जो स्त्री के मुख से धर्म मीमांसा श्रवण करता है वो दुरात्मना है। और दूसरा नीचे क्या बोला, किमतेन कृतम वही पापम, उसके लिए बोले महापापी है वो, तो वो बहुत बड़े पाप का भागीदारी है। कौन सा पाप बोले, ब्रह्म हत्या। कह रहे हैं ब्रह्म गुरुतल्पगः, कि उसको ब्रह्म हत्या का पाप लगेगा। और किसका पाप लगेगा, गुरु गुरुतल्पगा। गुरुतल्पगा का मतलब गुरु की स्त्री के साथ गमन करने का पाप, ये महाभयंकर पाप कहें। अपिचेत सुदुराचार, वो दुरा महादुराचारी, ऐसा या शृणोति दुरात्मा, जो स्त्री मुख से। आजकल बहुत सारी संस्थाओं में मेरे पास मैसेजेस आते रहते हैं, और भी अभी तो खैर प्रश्न ही आ गया ये तो हैं, और कई बार और भी प्रभु जी लोग बातें करते रहते हैं, कई बार बोलते रहते हैं, तो ऐसे चलता रहता है। तो जहाँ कहीं भी हो रहा है, किसी भी संस्था में हो रहा है या कहीं भी बाहर भी हो रहा है, हमें उससे मतलब नहीं है। संस्था हो, संस्था से बाहर हो, हमें उससे कोई वो नहीं है, है ना। व्यक्ति पे हम किसी पे नहीं कह रहे, परंतु जो शास्त्र सम्मत, आप ये पूछ रहे हो क्या ये शास्त्र सम्मत है, तो ये शास्त्र सम्मत बिल्कुल नहीं है। शास्त्र के बिल्कुल असम्मत ये मत ही चल रही है। स्त्रियों को, माताओं को चाहिए कि वो पति की सेवा करें, भगवान की सेवा करें, घर में रह करके आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आश्रम वाश्रम ज्वाइन करने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है, पहली बात तो यही। और दूसरा, व्यास व्यास पीठस्थ हो करके ये कथा वाचन करना तो सर्वथा अनुचित है, ये तो बिल्कुल अनुचित है, बिल्कुल अनुचित। ये तो व्यासपीठ का साक्षात अनादर है, इससे बड़ा अनादर और क्या है? ये शास्त्र सम्मत नहीं है। इसको वैष्णवाचार्य कभी नहीं कहा। श्रीमद् भागवतम में जब वक्ता का जो लक्षण बोला, विरक्त वैष्णव विप्रः, क्या बोला? गृहस्थ नहीं बोला, बोला विरक्ता। <laughs> बड़ा अजीब, ये भी बड़ा संयोग आजकल वो भी मिक्स है उसमें। बोले विरक्त, बोले विरक्त होना चाहिए, वैष्णव होना चाहिए, विप्र होना चाहिए, शास्त्र का जानकार होना चाहिए। विरक्त वैष्णवो विप्रो, ये बेसिक क्वालिटी है उसकी कि विरक्त होना चाहिए, वैष्णव होना चाहिए भगवान का भक्त, और क्या होना चाहिए? विप्र होना चाहिए। वहाँ कहीं नहीं बोला, माता का नाम नहीं लिया है वहाँ पर, स्त्री का नाम नहीं लिया है। हाँ, और सारे के सारे जो वाचक हैं वो पुल्लिंग वाचक हैं। विरक्त विरक्ति, <laughs> विरक्त वैष्णव वैष्णवी, <laughs> तो विप्राणी या ब्राह्मणी ऐसा भी नहीं कहा। उपाध्यायनी, जो कि श्रीमद् महाभारतम में उपाध्यायनी, ये भी वर्ड वहाँ यूज नहीं कर, बोले सारे पुल्लिंग वाचक शब्द हैं। विरक्त वैष्णव विप्रः हैं। और तो यहाँ तो बहुत ज़्यादा सतपथ ब्राह्मण इत्यादि में तो बहुत ज़्यादा कहा। स्त्री मुखा, अभी मैं लिख भी रहा हूँ इस विषय में, यदि आगे जाके डिटेल में बहुत सारे शास्त्रों से वो निकाल के, एक मैं आचार संहिता एक करके वो उसमें वैष्णवों की तैयार करने का प्रयास कर रहे हैं, गौरांग महाप्रभु की इच्छा रही तो, तो उसमें ये भी एक प्रकरण आएगा, क्या स्त्रियों को दीक्षा का अधिकार है, स्त्रियां दीक्षा दे सकती हैं क्या, स्त्रियां प्रवचन दे सकती हैं क्या? ये तो मैंने आपको ऐसे ही बोल दिया। <laughs> ऐसे बहुत सारे उसमें सारे शास्त्र प्रमाण आपको एकत्रित करके वहाँ पे दिए जाएंगे। चलो जो भी है वो जो ये चल रहा है आजकल भागवत कथा का वाचन ये वो कर रही है माता, अपनी मन मर्जी मन मर्जी चल रहा है। और जो लोग इनको करवा भी रहे हैं वो भी इसमें ब्रह्म हत्या और गुरु पत्नी कामी, ये दो पाप जो डोल नहीं रहे उन्हीं के ऊपर उनके सर भी डोल रहे हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा बेकार स्थिति है। ये कामुक व्यक्तियों के सबके काम है, ये कामियों के हैं ये सारे काम। ये माताओं को प्रोत्साहन देना भागवत वाचन के लिए, ना ना, माताओं का कोई वो नहीं है। श्रीमद् महाभारतम में देखो जरा, हाँ, एक द्रौपदी माता ने बोला कि मैं स्वयंवरे, वहाँ क्या शब्द आया, बोले स्वयंवर में सिर्फ मुझे देखा गया था अन्य राजाओं के द्वारा, उससे पहले मुझे किसी बाहर वाले व्यक्ति ने देखा और उसके बाद किसी व्यक्ति ने देखा। बोले न वायुर न च आदित्य, बोले वायुदेव भी स्पर्श नहीं कर पा रहे हैं, हैं? और सूर्यदेव का प्रकाश भी, सूर्यदेव का भी स्पर्श नहीं हो पा रहा है। न वायुर न च आदित्य, ऐसे द्रौपदी माता ने कहा। इतनी लज्जा, इसलिए लज्जावती गुणवती, ये उनके माताओं के आभूषण हैं, ये लज्जा आभूषणम स्त्री, तो माताओं के ये आभूषण लज्जा, लज्जा में रहना चाहिए। ये आजकल तो पता नहीं क्या क्या चल गया है।